The coefficient of x की पावर फोर, फिर से multinomial, six factorial by a factorial b factorial c factorial, ये बन जाएगा देखो टू की पावर ए माइनस वन की पावर बी और थ्री की पावर सी। अब एक्स की पावर्स लिख लो, एक यहाँ से और टू सी यहाँ से, so b plus two c. फिर से वही a plus b plus c कितना होगा सिक्स, और b प्लस टू सी कितना हो जाएगा, आपको कितनी पावर का चाहिए फोर का, तो यहाँ से केसेस आप बना लीजिए। सी को अगर जीरो रखेंगे तो b कितना आ रहा है फोर, तो टू फोर जीरो। सी को वन रखो, b आ रहा है two, three two one. C को टू रखो, b आया जीरो, ये बन जाएगा फोर। क्लियर? सी थ्री रख नहीं सकते, तीन ही केस पॉसिबल है। तो answer will be six factorial over two factorial four factorial two square और थ्री की पावर टू स्क्वायर, थ्री की पावर तो जीरो, तो ये फोर बन रहा है, plus six factorial over three factorial two factorial, two का क्यूब यानी एट और माइनस वन का स्क्वायर वन और ये थ्री बन जाएगा, plus six factorial over four factorial zero factorial two factorial, two की पावर फोर कितना बनेगा ये सिक्सटीन और थ्री स्क्वायर नाइन। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, कितना आ रहा है देखो सिक्स फाइव और ये टू, सिक्सटी बन रहा है ये, plus six five four by two, ten, sixty into twenty four और ये बन जाएगा six five, fifteen into sixteen into nine. ये सम आप देख लीजिए कितना बनेगा, ये सिक्सटी बन रहा है, यहां से क्या किया आपने, इसको फोर इंटू फोर लिख दे, fifteen into nine into four, और एक फोर को हमने फिफ्टीन इंटू फोर सिक्सटी लिख दिया। सिक्सटी कॉमन निकाल लो, देखो क्या बन रहा है, twenty four plus thirty six, twenty four plus thirty six आपका बन रहा है फोर्टी सिक्सटी। ये थर्टी सिक्स हंड्रेड और sixty, thirty six six zero, option A आपका बन जाएगा इस क्वेश्चन में।